उधारन पांच कक्षा दस्वी के दस विद्यार्थियों ने एक विज्ञान कुईज में भाग लिया कुईज में भाग लेने वाले विद्यार्थियों में लड़कियों की संख्या लड़कों से चार अधिक थी तब लड़के एवं लड़कियों की संख्या क्या रही होंगी हल माना विज्ञान को इसमें भाग लेने वाले लड़कों की संख्या X वा लड़कियों की संख्या Y थी तब कुल विद्यार्थियों की संख्या बराबर लड़कों की संख्या धन लड़कियों की संख्या अब कुल विद्यार्थी हमारे पास 10 है बराबर लड़कों की संख्या X धन लड़कियों की संख्या Y या हम X धन Y बराबर 10 लिख सकते हैं तो ये हमारा पहला समीकरण हुआ चुकि लड़कियों की संख्या लड़कों से चार अधिक थी अथा एक समीकरण और बनेंगा Y बराबर X धन 4 जो कि हमारा समीकरण 2 है अब हम समीकरण 1 वा 2 का आलेक खीचने के लिए X और Y के संखत मानों की सार्णी बनाएंगे और सार्णी की मदद से आलेक खीचेंगे समीकरण 1 में X का मान 1 रखने पर Y का मान 9 X का मान 2 रखने पर Y का मान 8 X का मान 3 रखने पर Y का मान 7 X-Cram4 रखने पर Y-Craminking 6, X-Cram5 रखने पर Y-Cram5 एबं X-Cram6 रखने पर Y-Cram4 प्राप्त होता है इसी प्रकार मंंदा आप imagining 2 में isพमे Ăम कामान 1 रखने पर Y-Cram5 प्राप्त होता है Xद लोोगelsudnoling पर Q-S shopping 7 Teraz just dime 2 की पर Y-Cram 6 रखने पर हमें Y का मान 9 प्राप्त होता है एबंग X का मान 6 रखने पर Y का मान 10 प्राप्त होता है ग्राफ पेपर पर साणी एक वह दो से प्राप्त मानों को प्रदर्शीत करते हैं तो दो सरल रेखाएं L वह M प्राप्त होती है ग्राफ पेपर पर आप देखते हैं कि यह दोनों रेखाएं L वा M एक दूसरे को बिंदू 3 साथ पर काट रही है यानि प्रतिछेत कर रही है यह बिंदू दोनों समीकरणों से प्रदर्शित सरल रेखाव पर इस्थित है इस बिंदू 3 साथ में X का मान 3 Y का मान 7 है जो दोनों समीकरणों को संतुष्ट करते हैं यानि लड़कों की संख्या तीम और लड़कियों की संख्या लड़कियों की संख्या साथ है तो हमने आलेक से प्राप्त किया कि लड़कों की संख्या X बराबर 3 और लड़कियों की संख्या Y बराबर 7 है यह इस प्रश्न का हल होगा समिकर्णों के द्वारा प्रदर्शित सरल रेखाओं का कटान याने की प्रतिछेद बिंदु ही उन समिकर्णों के हल होते हैं क्या प्रत्येक परिस्ति में हम एक दूसरे को काटती हुई सरल रेखाएं प्राप्त कर सकते हैं बलकि अलग अलग परिस्तितियों में बने समिकर्णों के लिए आलेक पर प्राप्त सरल रेखाएं, अलग अलग रूपों में दिखाई देती हैं आईए इन्हें समझें पहला, जब समिकर्णों से प्राप्त रेखाएं एक दूसरे को किसी बिंदू पर काटती हों तब समिकरन का अधविती हल प्राप्त होता है कटान बिंदू के मान ही समिकरनों के हल होते हैं दूसरा जब समिकरनों से प्राप्त रेखाएं समानतर हो तब समिकरन का कोई भी हल नहीं होता क्योंकि कोई भी बिंदू उभेनिष्ट नहीं होता तीसरा، जब समिकर्णों से प्राप्त रेखाएं समपाती हूँ अर्थात एक दूसरे पर स्थित हूँ तब समिकर्ण के अनंतता अनेक हल होते हैं, क्योंकि इस इस्थिती में अनेक बिंदो दोनों रेखाओं में उभःनिष्ट होते हैं समीकर्णों द्वारा प्रदशित सरल रेखाओं की विशेष्टाएं विहवारिक जीवन से सम्मंधित समस्याओं को समझने में मददगार साबित होती हैं